लोगसवाचुनाव परिणाम को लेकर बीजेपी मुख्याले में भी तयारी की जारीया अलग-अलग पंडाल बनाये जारे हैं जिसमें मीडिया कैबिन बना गए हैं उसके अलाबा जो कारकरता नेता बीजेपी मुख्याले आएंगे उनके लिए खाने के लिए भी तैयारी हो रही है बीजेपी मुख्याले से तैयारियों का जायजा लिया हमारे संबधा था के जो चैनल्स हैं उनके लिए केविन बनाया जाता है उसमें तमाम मीडिया चैनल्स को यहां अपने बीजेपी के गेस्ट यहां बैठते हैं केविन्स के अंदर तमाम तरह के जो जो ट्राइबो रेपोर्टर्स हों या फिर तमाम जो बीजेपी के तमाम नेता हैं वो यहीं से आकर live channels पर बैठते हैं और अपने media debates में participate करते हैं उसके साथ जो है इस पूरे दफ्तर में कई तरह की तयारियां जो हैं वो की जा रही हैं यहां जो तमाम जो कारिकरता आते हैं उनके लिए खाने की विवस्ता होती है तो उसके लिए भी है जो अलग से एक टेंट लगाया जा भी कि तयारियां जो है तो समाम तरह की तयारियां जो है कल के जो रिजल्ट है उसको लेकर बीजेपी मुक्ष्याले में तयारियां जो है वो की जा रही हैं अब बस कुछ समय का इंतजार है और जब चुना परड़ाम आएगा तो भी यहां तमाम तरह के आयोजन शुरू हो जाएंगे। अलगे इस पर फाइनल मोहर कल ही लगी। इस पर फाइनल मतगर्णा के दिन के लिए तयारी हो रही है। जब आगाज हो सकता है बीजेपी हो कॉंग्रेस हो जो सभी राश्टी पार्टियां उनके दबतरों में तयारी हो रही है। तो कॉंग्रेस मुख्याले के जो में ग्राउंड उसमें पंडाल लगाए गया है। कॉंग्रेस पार्टी नहीं आरोप लगाए था कि जो एक्जिट पोल आए हैं उनके जरिये बीजेपी महोर बंगाना चाहती है और वो चाहती है कि जो एजेंस हैं कार करता हैं प्रत्यास्ति हैं उनका मनोवल गिरे और वो काउंटिंग के दिन एक्टिव ना रहे हैं। कॉंग्रेस पार्टी ने संदेज देनी कोसस की है कि वो चुनाओ जीतने जा रहे हैं और इसलिए कॉंग्रेस दफ्तर में बाकाइदा तैयारिया चल रहे हैं। के भागे का फैसला होगा पहले एक तालिस हजार आठसो सतातर डाक मत पत्रों की गिंती होगी। डाक मत पत्रों की गिंती के बाद सुबह करीब साड़े आठ बजे एवियम कुलेंगी। मत गणनास तल पर सुरक्षा के तकड़ें इंतिजाम किये गए हैं। 12,000 से ज्यादा जमानों की तैनाती की गई है। बलरामपुर से खबर आपको बता रहे हैं केमिनेट मंतरी राम विचार नेताम ने बयान दिया कि 4 जून को आने वाला है गौरव का खशन कल देश में नया इतिहास रचा जाएगा जनता कॉंग्रस को सबक सिखाएगी। क्या का सुनवातें। कल मत गड़ना होगा और इसलिए कल का दिन हम सब के लिए बहुत गोरोगत दिन है हम लोगों ने नारा लगाया कि इस बार फिर से इस बार मोधी सरकार कॉर्बा में आहाथी का गरामिनों पर हमला हुआ है आहाथी के हमले में दो गरामिन जखमी हुए हैं और आहाथी ने दोनों को सून से उठाकर पटक दिया। कॉर्बा में आहाथी की दैशत देखने को मिल रही है हाथी ने एक मकान तोड़ दिया जिसके बाद परिवाप ने घर से भाग कर अपनी ज़ान बचाई वनवे भाग की टीम अब हाथियों की निग्रानी करने में जुटी हुई है इस टूनामेंट में बस्तर बाइसन टीम भी शामिल होगी सिसी पील के लिए बस्तर बाइसन टीम कांकेर में कड़ी मेहनत कराई है IPL की तर्च पर 36 गड़ में भी अब CCPL जैसा आयोजन होने जा रहा है और इस आयोजन को जो है 36 गड़ क्रिकेट बोर्ड के द्वारा करा जा रहा है आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये जो तमाम नीली जर्सी में जो खड़े हैं वो 36 गड़ CCPL में बस्तर बाइसन के टीम से खेलेंगे और जादा जानकारी के लिए हम चलते हैं क्रिकेट बोर्ड से जुड़े सदस्य से सिधार पाठाक जी हमारे साथ जुड़े हो उनसे जानते हैं कि कब से ये आयोजन सुरू होना है CCPL 7 जून से शुरू होकर 16 तारीक तक चलेगा 16 जून तक और इसमें छे टीमें शरकत कर रही है जिन में ये घमासान महाकुम्ब होने वाला है ये बहुत चांदार आया हो जाने और इन बच्चों के लिए एतिहासिक छण है कि इस तरह के प्लैट्फोर्म में प्रदर्शन करने का आवसर मिलना जिससे इन पर राष्ट्री स्तर के सेलेक्टर्स की निगाह पड़ेगी और इन्हें आगे भविश सुन्दर सुद्र बना करने का उसर मिलेगा कप्तान भी है बस्तर बाइसन के तो उनसे जानते हैं कि आपको इतना बढ़िया मंच जो मील रहा है वो उससे आपको कितना फायदा होगा पहले तो यह बहुत ही गौरवाणित है मेरे लिए कि 36 गड़ में पहला एडिशन है सेसी पील का एक लिग का उसमें मुझे एक टीम भी कप्तान ही मिली है और सही बात है स्टूडमेंट से सारे लोगों के लिए और बहुत ही अच्छी रहेगी जो भी हमारे प्लेयर्स हैं 19 के 23 के और हम जो सिन्यार उनके और ये जो मैचेस हो रहे हैं सोनी स्पोर्स पे लाइव आएंगे तो वहां से जो भी आइपिल के लिए भी हमको बहुत ही अच्छी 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 मिलेगी और आगे 1923 के बच्चों के लिए सब्सक्राइब सिन्यार में टीम आने के आई ये लिए